नमस्कार दोस्तों, मैं पप्पू सर आपके अपने यूट्यूब चैनल PS Tricky Classes में स्वागत है। दोस्तों अभी का ब्रेकिंग न्यूज निकल के आ रही है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख ही रहे हैं। इस वीडियो में BTSC ANM 10709 पोस्ट के रिगार्डिंग बात करने वाले हैं, जो आज के डेट में स्वास्थ्य विभाग की तरफ से, बीटीएससी आयोग की तरफ से और पटना हाईकोर्ट की तरफ से BTSC ANM 10709 पोस्ट के रिगार्डिंग जो भी अपडेट निकल के आई है, सारी जानकारी वन बाय वन करके टॉपिक वाइज डिटेल्स में बताने वाले हैं। इसलिए यह वीडियो उन सभी स्टूडेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है BTSC ANM 10709 पोस्ट का फॉर्म भरे हैं और चाहते हैं यह वैकेंसी काउंसलिंग के आधार पर क्लियर हो तो बिना स्किप के वीडियो को पूरा देखिएगा। इससे पहले हमारे चैनल पर अपने चैनल को सब्सक्राइब कर और नोटिफिकेशन ऑन करिएगा डेली बेसिस से सही वीडियो पाने के लिए। दोस्तों वीडियो में बने रहिए। चलिए बिना समय के बाद वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। और बीटीएससी आयोग द्वारा टोटल छः एल पी ए फाइल किया गया है, तो छः एल पी ए नंबर भी हम आपको दिखाएंगे, किसके नाम से फाइल किया गया वो भी हम आपको दिखाने वाले हैं, क्योंकि ये आप तस्वीर देख रहे हैं सुरजीत सर आज पटना हाईकोर्ट गए थे और पटना हाईकोर्ट से क्या न्यूज लेके आए इस वीडियो में सारी जानकारी वन बाय वन करके डिटेल्स में बताने वाले हैं। तो चलिए बिना समय के बाद वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और सारी जानकारी वन बाय वन करके डिटेल्स में बता रहे हैं, आप लोग वीडियो में बने रहिए। तो सबसे पहले देख लीजिए, ये जो बीटीएससी आयोग के द्वारा छः एल पी ए फाइल किया गया है, तो छः का हार्ड कॉपी आज सुरजीत सर पटना हाईकोर्ट से निकाल चुके हैं, ले चुके हैं। ठीक है, हम एल पी ए नंबर भी बता देते हैं और नाम भी बता देते हैं, एक एक करके ध्यान सुनिएगा। पहला है एल पी ए तीन सौ छप्पन जो कि रीता कुमारी से नाम, ना, रीता कुमारी के नाम से है। दूसरा है एल पी ए तीन सौ साठ जो कि सरिता कुमारी के नाम से है। तीसरा एल पी ए तीन सौ इकसठ जो कि सपना कुमारी के नाम से है। चौथा एल पी ए तीन सौ चौंसठ जो कि आरती कुमारी के नाम से है। पांचवा एल पी ए तीन सौ तिरसठ जो कि अनिता कुमारी के नाम से और छठा एल पी ए तीन सौ उनहत्तर जो कि अर्चना कुमारी के नाम से। तो ये छबू बीटीएससी आयोग के द्वारा जो है केस किया गया है, जो कि ये सभी छः पेटिशनर सिंगल बेंच में भी थे, इसलिए डबल बेंच में अब क्या है, सरकार और आयोग तो हम लोग को परेशान कर ही रहे थे। अब क्या है, जो सरकार और आयोग, सरकार और विभाग मिलके आयोग को भी बोल दिए हैं और आयोग से भी छः एल पी ए दायर करवा दिए हैं, फाइल करवा दिए। तो टोटल आप अगर मानते हैं तो टोटल आप जो है पहले ही से सात एल पी ए चल रहा था और छः हो गया, तो सात और छः देख लीजिए तेरह एल पी ए हो गया है। और सिंगल बेंच में कितना हुआ था, टोटल अठारह हुआ था। तो ये क्या है, अब सरकार की मंशा और आयोग की मंशा और विभाग की मंशा यही है कि सिर्फ हम लोग को परेशान कर सकते हैं, क्योंकि आपको ही पता होना चाहिए। चलिए पहले हम आपको केस नंबर दिखा देते हैं, केस स्टेटस दिखाते हैं। देख लीजिए एल पी ए तीन सौ इकसठ जो कि सपना कुमारी के नाम से, ऐसा ही पांच और जो है दस तारीख के डेट में, दस अप्रैल के डेट में जो है आयोग एल पी ए फाइल किए। ये आठ अप्रैल के डेट में एक फाइल किए थे और पाँच जो है दस अप्रैल के डेट में फाइल किए थे। टोटल तब तेरह हो गया।
तो तेरह हो गया। तो अब यही है जो सरकार, विभाग और आयोग सिर्फ हम लोग को परेशान करना चाह रही है और कुछ नहीं। और टोटल देख लीजिए ये तेरह हो गया है, तो तेरह सभी को मर्ज कर दिया गया और अट्ठारह तारीख का फाइनल होगा। इसलिए आप लोग को घबराना नहीं है, यूनिटी बना कर रखिए, टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। पटना हाई कोर्ट न्यायालय पर विश्वास रखिए और हमेशा न्याय की जीत होती है। इसलिए थोड़ा भी आपको घबराने की आवश्यकता नहीं, थोड़ा भी आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आज सुरजीत सर ये छः एल पी ए का जो है हार्ड कॉपी निकाल चुके हैं और ग्रुप में भी अपडेट किए हैं। और अभी हम छः बजे लाइव आ, अभी तो लगभग समय भी काफ़ी हो गया है, नहीं तो आज छः बजे ही हम लाइव आते हैं, बट समय नहीं मिल पाया, तो अभी दस बजे हम लाइव आते हैं। ठीक है, तो दस बजे हम लाइव आएंगे तो उसमें डिटेल्स में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जो सरकार, विभाग और आयोग की मंशा आगे क्या है, आगे क्या इस वैकेंसी में सरकार, विभाग और आयोग करना चाह रही है। तो सारी जानकारी वन बाय वन करके लाइव प्रूफ दस बजे लाइव आ रहे हैं तो उसमें हम लोग डिटेल्स में बताने वाले हैं। ये हम इसलिए बता रहे हैं क्योंकि स्टूडेंट के द्वारा बार बार कॉल और मैसेज आ रहा है जिस सर ये बीटीएससी आयोग के द्वारा छः एल पी ए फाइल किया गया है, तो इसके बारे में कुछ जानकारी हमें दीजिए क्योंकि हम लोग परेशान हैं। तो इसीलिए छोटा सा हम आपको वीडियो बना के दे दिए हैं। आप लोग को हैरान होने की आवश्यकता नहीं है, परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। सभी स्टूडेंट दस बजे लाइव आइए और डिटेल्स में हम डिस्कस करने वाले हैं, इसलिए आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, थोड़ा भी टेंशन नहीं लीजिए। अठारह तारीख के एल पी ए क्लियर हो रही है और हंड्रेड परसेंट न्यायालय पर भरोसा रखिए, हमेशा न्याय की जीत होती है। सत्य परेशान हो सकता है, पराजित नहीं हो सकता, इसलिए आप लोग को टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं, आपको परेशान नहीं होना है। यूनिटी बना के रखिए, धैर्य रखिए, अपने भाई पर विश्वास रखिए, हमारी टीम पर विश्वास रखिए, हंड्रेड परसेंट सफलता मिलेगी। तो चलिए सभी स्टूडेंट, ये हम आपको इंट्रो दे दिए हैं, थोड़ा सा हम आपको बता दिए जो आप लोग परेशान थे। तो अभी दस बजे लाइव आइए और डिटेल्स में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, हर एक चीज़ हम आपको बारीकी से बताने वाले हैं, इसलिए सभी स्टूडेंट दस बजे लाइव आना नहीं भूलिएगा। तो दोस्तों अभी हम इस वीडियो में जो बताना चाह रहे थे, I hope कि आप लोग समझ गए होंगे। तो चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर और नोटिफिकेशन पर शेयर कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। शाम में भी साढ़े पाँच बजे के आसपास एक वीडियो हम आपको दे दिए थे, उसमें स्पष्ट रूप से जज साहब बोल रहे हैं जो पुराने घाव को ही हम सही करेंगे, मतलब क्या पुराने नियमावली पर ही हम वैकेंसी को क्लियर करेंगे, कोई वैकेंसी पर स्टे नहीं लगेगा। इसलिए हैरान और परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। जितना भी सरकार के आयोग के और विभाग को मंशा है, कोई दिक्कत नहीं है, उन लोग को जितना परेशान करना है परेशान करने दीजिए और न्यायालय पर भरोसा रखिए, हमेशा न्याय की जीत होती है। और बार अभी आते हैं दस बजे तो डिटेल्स में डिस्कस करने वाले हैं, जैसे बारह बजे दिन में डिस्कस किए, हर चीज़ किए, एक एक टॉपिक पर बातचीत किए और आपको सारे डाउट क्लियर किए, वैसे ही अभी दस बजे लाइव आते हैं तो सारे के सारे डाउट क्लियर करने वाले हैं। तो चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर और नोटिफिकेशन पर सेट कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए, ताकि दस बजे लाइव आएंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा। Thank you.